दोस्तों OnePlus foldable smartphone ये आपको याद दिलाएगा जो ओप्पो फाइंड एन है। ओप्पो का जो फाइंड एन है उसी का रीब्रांड वर्जन होगा। यहाँ पे दोस्तों ये पता चल रहा है कि जो वन प्लस का फोल्डेबल स्मार्टफोन होगा या टैबलेट होगा, जिन्होंने मैक्स जैम्बर ने यहाँ पे जैम्बोर सॉरी कुछ नाम ऐसा ही है, उन्होंने अपने टिप्सर में साफ-साफ क्लियर किया हुआ है कि जो ओप्पो वन प्लस का फोल्डेबल स्मार्टफोन आएगा, आप बिल्कुल डिज़ाइन के मामले में बिल्कुल अलग दिखेगा, लेकिन ओप्पो का फाइंड एन का ही रीब्रांड वर्जन होगा जिसका फीचर्स स्पेसिफिकेशंस पहले से आपको पता है। अब यहाँ पे कुछ क्या बदलाव होगा मैं आपको थोड़ी सी ये बता दूं कि क्या-क्या चीज़ें इसमें चेंजेस हो सकते हैं, क्या-क्या बदलाव हो सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास ओप्पो का फाइंड एन है तो आप बेफिक्र हो जाइए इसकी तरफ आने के लिए, क्योंकि सेम है। अगर हाँ डिज़ाइन के मामले में फिर ब्रांड के अगर दीवाने हैं तो बेशक आप एक बार ज़रूर नज़र डाल लेंगे। दोस्तों बस शुरू करने से पहले बता दूं, चैनल पहली बार आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर जरूर प्रेस करना ताकि आपको ऐसे वीडियो देखने को मिलती रहे। तो बात मैं कर रहा हूँ यहाँ पे जिसका एक इमेज शेयर किया है किन्होंने मैक्स जैम्बोर ने, इसमें इमेज में हिंट मिलता है कि वन प्लस का फोल्डेबल ही स्मार्टफोन है, जो कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि फोल्डेबल स्मार्टफोन लॉन्च होने के पहले वन प्लस का जो आने वाली चीज़ें डिज़ाइन के बारे में इन्होंने बता दिया। अगर हम रूमर्स के मारे जैसे बताया कि ओप्पो फाइंड का रीब्रांड वर्जन है। अब यहाँ पे बता दूं कि जैसे कि इसमें देखा जा रहा है कि प्राइमरी डिस्प्ले, फ़ोन की जो प्राइमरी डिस्प्ले है अंदर की ओर फोल्ड होती है और वहीं फ़ोन के बाहर सेकेंडरी डिस्प्ले दी गई है। ये ऐसा पता लग रहा है कि ये आपको गैलेक्सी जेड फोल्ड थ्री की तरह ही वन प्लस का फोल्डेबल स्मार्टफोन लॉन्च कर सकता है, जो कि क्लैम शेल फोल्डेबल फोल्डेबिंग की डिज़ाइन की तरह ही है। वन प्लस जल्दी एक नया one plus fold foldable smartphone लाएगा। अब यहाँ पे एक चीज़ और सामने आ रही है कि जैसे कि आप मैं बता दूं कि जो भी इंटर इंटरनेशनल मार्केट्स है या फिर आपको बता दूं ओप्पो है, वीवो है, शाओमी का है, ये सब चीज़ें जितने भी हैं, शाओमी का ले लो, वीवो का ले लो, इस सारे का निचोड़ आपको वन प्लस के फोल्डेबल फ़ोन में ही दिया जा रहा है। तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपका अगर रीब्रांड वर्जन किसी का फ़ोन का ले रहे हैं तो यार कितनी मतलब अजीब बातें हैं कि पहली बार वन प्लस का फोल्डेबल स्मार्टफोन लाने जा रहा है, वो भी किसी न किसी का रीब्रांड हो गया, सक्सेसर हो गए, उसी के सारे फीचर्स हैं, उसी के साथ डिज़ाइन है, तो थोड़ा सा और लगता है ये चीज़ें होना है। तो हो ना हो बहुत सारे ऐसे स्मार्टफोन हैं और भी पता चल रहा है कि इसमें जैसे सैमसंग गैलेक्सी जेड फोर जेड जे का फ्लिप का थ्री है, फिर पता चला है शाओमी का है, फिर ऐसे बहुत सारे चीज़ें हैं। वीवो का foldable smartphone Vivo X Note की तरह ऐसा लग रहा है। तो इससे चीज़ें नहीं होती है कि हमें पूरी साबित की जा रही है कि ये फ़ोन हमें एक नए अंदाज में मिल सकता है। Let's see एक बार देखते हैं जब आएगा पूरा हकीकत सामने, मैं आपको किसी न किसी ज़रिए से आपको ज़रूर इसको वाकिफ़ करवाऊंगा। अभी के लिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो को पसंद आएगा। वीडियो को पसंद आए तो प्लीज लाइक करना, शेयर करना। मिलना मुझसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।